आज हम देखेंगे पूर्णांकों के संवृत गुण के उदाहरण। एक दिन अध्यापक ने श्यामपट्ट पर संख्याओं के निम्नलिखित तीन समूह बनाए और बच्चों से पूछा, दिए समूहों में कौन सा समूह व्यवकलन यानी सब्ट्रैक्शन के अंतर्गत संवृत यानी क्लोज्ड है? अभय ने इस सवाल का जवाब दिया, समूह तीसरा। क्या अभय का जवाब सही है? एक समूह किसी संक्रिया यानी ऑपरेशन के अंतर्गत संवृत होता है जब संक्रिया से प्राप्त परिणाम सदैव उसी समूह की संख्या होती है। इस तरह से एक समूह व्यवकलन के अंतर्गत संवृत तब होता है जब व्यवकलन से प्राप्त परिणाम भी उसी समूह की संख्या होती है। आइए जानते हैं, क्या समूह पहला व्यवकलन के अंतर्गत संवृत है? इसके लिए हम इस समूह की संख्याओं का व्यवकलन कर पता लगाएंगे कि आने वाला परिणाम भी इसी समूह की संख्या है या नहीं। यहाँ बड़ी संख्या से छोटी संख्या को घटाने पर परिणाम इसी समूह की संख्या आती है, लेकिन जब छोटी संख्या से बड़ी संख्या को घटाते हैं तो एक ऋणात्मक संख्या यानी निगेटिव नंबर प्राप्त होती है, जो कि समूह एक की संख्या नहीं है। इसलिए हम कह सकते हैं कि समूह एक व्यवकलन के अंतर्गत संवृत नहीं है। चलिए समूह दो की बात करें। क्या अब आप बता सकते हैं कि समूह दो व्यवकलन के अंतर्गत संवृत है या नहीं? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ बड़ी संख्या से छोटी संख्या को घटाकर समूह दो की संख्या प्राप्त होती है, लेकिन छोटी संख्या से बड़ी संख्या को घटाकर समूह दो की संख्या प्राप्त नहीं होती। इस कारण समूह दो व्यवकलन के अंतर्गत संवृत नहीं है। अब समूह तीन की बात करेंगे। यह पूर्णांकों का समूह है। इस समूह में से किन्हीं भी दो संख्याओं को लेकर इनका व्यवकलन किया जाता है तो प्राप्त होने वाली संख्या इसी समूह की एक संख्या होती है। इसलिए हम कह सकते हैं कि समूह तीन व्यवकलन के अंतर्गत संवृत है। इस तरह से अभय का जवाब सही है। अगला उदाहरण, स्पष्ट कीजिए कि पूर्णांक ऋण इक्यावन और ऋण बारह विभाजन के अंतर्गत संवृत नहीं है। एक समूह किसी संक्रिया के अंतर्गत संवृत होता है जब संक्रिया से प्राप्त परिणाम सदैव उसी समूह की संख्या होती है। इसलिए हम कह सकते हैं कि कोई भी समूह विभाजन के अंतर्गत संवृत तब होता है जब विभाजन से प्राप्त परिणाम सदैव उसी समूह की संख्या होती है। पूर्णांक ऋण इक्यावन और ऋण बारह विभाजन के अंतर्गत संवृत नहीं है। इसे स्पष्ट करने के लिए पहले हम ऋण इक्यावन विभाजित ऋण बारह का परिणाम पता करेंगे। इससे परिणाम प्राप्त होगा इक्यावन बटे बारह। यह पूर्णांक के समूह की संख्या नहीं है। चूँकि पूर्णांकों के विभाजन से प्राप्त परिणाम पूर्णांकों के समूह की संख्या नहीं है, इसलिए ऋण इक्यावन और ऋण बारह विभाजन के अंतर्गत संवृत नहीं है।
तो आज हमने देखे पूर्णांकों के संवृत गुण से संबंधित उदाहरण। अगले वीडियो में देखेंगे इनसे संबंधित मिथ्या धारणाएं।